ओम शान्ती, 9 नवंबर 2022 के महवाक्य हैं, मीठे बच्चे, बाप की गती सद्गती करने की मत वा राय सबसे न्यारी हैं, इसलिए गाते हैं तेरी गत्मत तुम ही जानो, वह स्वैम अपनी मत देती हैं, प्रशन, ब्रह्मा कुमार कुमारी कहलाने के अधिकारी कौन? उनका सोभाव कैसा होगा? उत्तर, जो बाप समान मीठे और प्यारे हैं, जो कभी मत भेद में नहीं आती, वही ब्रह्मा कुमार कुमारी कहलाने के अधिकारी हैं, बीके का सोभाव बहुत बहुत मीठा होना चाह अंदर जराबी कडवापन अत्वा देह अभिमान ना हूँ गीत ओम नमोशिवाई ओम शान्ती सब सेंटर्स के नूरे रतनों को बेहद का बाप समझा रही है सेंटर्स वाले बच्चे समझेंगे और सुन सकेंगे कि बाप क्या समझाते है देखो इस दुनिया में हरे को हरे के लिए नफरत है गोरों को कालों के लिए नफरत है समझते हैं ये हमारे गाउं से मिकल जाएं इतनी नफरत आती है इतने धर्म वाली हैं सब एक दो से लड़ते जगड़ते रहते हैं यह है ही रावन का राज्य, उनका अब अन्त है, मनिश्य तो जानते नहीं पुकारते रहते हैं, कि हे पतित पावन, दुख हरता, सुख करता, हे लिबरेटर आओ, दुख तो सबको है ही, बुद्धी भी कहती है कि इनको हैविन तो नहीं कहेंगे, स्वर्ग ही सबको यादाता है, तो जरूर अभी नर्क है, नई दुनिया थी तो जरूर फिर वह शानती के बाद सुख की दुनिया आएगी जरूर, वहाँ इस दुख धाम का नाम निशान नहीं होगा, अभी फिर सुख शानते का नाम निशान नहीं है, पांच अजार वर्ष पहले सुख धाम था, बाकी सब आतमाई शानती धाम में रहती थी, ये भी तुम अब समझते हो, जबकी तुमको परम पिता परमात्मानी समझाया है, कहते भी हैं, शल तुमको इश्वर समझ दे ले, ऐसे नहीं कहेंगे कि ब्रमा विश्णु शंकर अच्छी मत दे, इश्वर का ही नाम लेते हैं, तो जरूर है कोई, इसमें इश्वर ने ही मत दी होगी, और साकार में ही आकर दी होगी, लिखा हुआ है श्रीमत भगवानो वाज, सिर्फ नाम कृष्ण का डाल दिया है, वास्तव में है निराकार भगवान की मत, तो जरूर नई दुनिया स्थापन हुई होगी, भगवान ने तो सारी दुनिया में फेरानी लगाया होगा, ना सारी दुनिया आ सकती है, ना भगवान सब के पास जा सकता है, ना सब परमात्मा के सम्मुख हो सकती है, कितने धेर मनुश्य है, कोई बड़ा आदमी आता है, उनको भी कोई सब धोड़ी देख सकेंगे, इतने सब मनुश्य आत्माओं को बापाकर गतीवा सदगती देत हैं, शांती धाम और सुख धाम अलग अलग हैं, सुख धाम में अशांती नहीं होती, दुख धाम में फिर शांती नहीं होती, ये सब बातें बाप समझाते हैं, जो कोई शास्त्र में नहीं होंगी, भगवान को कहा जाता है नोलिजफुल, वह सब कुछ जानते हैं, उनकी सद्गती वा सद्गती की मत सबसे न्यारी है। गाते भी हैं हे प्रभू, तुम्हारी गत्मत तुम ही जानो। जब तुम बताओ तब ही हम जाने। तो जरूरूरून को आना पड़े, नहीं तो सद्गती कैसे दे। सर्व का सद्गती दाता और सर्व का बाप वह है। सब आपस में भाई-भाई हैं, ना कि बाप ही बाप हैं। यह समझ की बात हैं, परंतु आसूरी मत ने जो सुनाया वह मान लिया। सब आसूरी मत के अधीन हैं। तुमारे पास अब कितनी रोश्नी हैं। यह लक्ष्मी ना पारायन जो इतनी उच सद्गती को पाय हुई हैं, उनों में भी यह नोलेज नहीं रहती। त्रिकाल दर्श्री बाप है, उन द्वारा यह रज्य पाया है। बाप किनों को आकर त्रिकाल दर्श्री बनाते हैं। जरूर बच्चों को ही बनाएंगे, सगे बच्चों को दिखाएंगे, फिर उन द्वारा और सिखेंगे। बाप का बच्चा ब्रह्मा, ब्रह्मा के बच्चे तुम ब्रामन, विश्नुवा शंकर के बच्चे नहीं कहा जाता। गायन है, प्रजा पिता ब्रह्मा तो यह ब्रह्मा भी पिता, शिव भी पिता। दोनों बाप ठहरे जरूर ब्रह्मा द्वारा ही स्रश्टी रचेंगे गायन भी है ब्रह्मा द्वारा ब्रामनों की स्थापना अनेक धर्म मनुष्यों के हैं तो एक धर्म भी मनुष्यों का था मनुष्यों की बात है जानुरों की तो हो ना सके पाबा ने समझाया है पहला प्रशन पूछो कि पतित पावन कोन परम पिता परमात्मा या गंगा जल एक फैसला करो फिर इतने मेले आदी पर जो भटकते हैं उनसे चूट जाएंगे कहते हैं पतित पावन तो बुद्धी ऊपर जाती है पतित पावनी गंगा कहने से फिर बुद्धी पानी की तरफ चली जाती है ज्यान अमरित नाम सुना है तो गंगा जल को अमरित समझते हैं तो सबसे मुख्य प्रशन यह है बाबा युक्तियां बहुत बताते हैं परंतु क इसको याद भी पड़े, बच्चे लिखते हैं बहुत प्रभावित हुआ, प्रंतु बुद्धी में बैठा कुछ भी नहीं, सिर्फ इतना समझते हैं, ब्रमा कुमारिया अच्छा रास्ता बताती हैं, घर गए खलास, इसले प्रदशनी में जब आते हैं, तो एक एक बात पर अच्छी तरह समझा कर लिखाना चाहिए, सैकडों आते हैं, कोई की बुद्धी में एक बात भी नहीं ठहरती, बाबा के पास ऐसा समाचार नहीं आता कि इन इन मुख्य बातों पर भाशन किया, यह स्कूल है, टीचर पूछता है तो स्टूडेंट को जवाब देना पड़ता है, तुम टीचर होकर पूछेंगे तो जवाब देंगे, बच्चे बहुत खुश होते हैं, तुम बच्चे उतरती कला और चड़ती कला पर भी समझाते हो, कोई मुक्ती में गए, कोई जीवन मुक्ती में गए, सबका भला हो गया, सबकी चड़ती कला हो गए, अफिर उन सतो प्रधान सत्युग वालों को तमो प्रधान में नीचे जरूर आना है, तो यह भी दिखाना पड़े, कि द जाते नहीं, हर एक बात पूछना चाहिए, यह पढ़ाई है, टीचर होकर बैठना चाहिए, पाकी भाशन किया, स्टेज पार्टी बना, यह तो कोमन है, यहां तो हर एक बात पूछनी है, सरव का सद्गती दाता, पतीत पावन बाप एक है वा सरव्यापी है, अगर सरव्य पी है, तो फिर बाप कैसे ठहरा, बताओ, पतीत पावन ज्यान का सागर, गीता का भगवान है या स्रिक्रिश्नी, भगवान किसको कहेंगे, जरूर निराकार को कहेंगे, इस हिसाब से गीता खंडन हो गई, गीता माई बाप खंडन, तो सब शास्त्र खंडन हो गई, तुम सिद कर बताओ कि सारी दुम्या जूटी है, सब पत्थर बुद्धी है, पारस बुद्धी होते ही है सत्यूग में, पारस बुद्धी है, तब तो बाबा आकर पारस बुद्धी बनाते हैं क्योंकि पत्थर बुद्धी है, जो पारस बुद्धी थे, वही आकर पत्थर बु बीज के टाइम में हम कह नहीं सकते कि तुछ बुद्धिवा तमो प्रधान हैं, पिछाडी में सब तमो प्रधान बनते हैं, क्रिश्चन धरम आया तो ऐसे नहीं कहेंगे कि तमो गुणिती, नहीं उनको भी सतो रजो तमो से पास करना है, इस समय सारा ज़ाड जड़ड़ी भ इनका विनाश होना है, इस पर अच्छी रिती भाशन करना है, ऐसे नहीं जो आया सो बोल दिया, बड़े बड़े अक्षरों में यह पहली लगादो, जो सब पढ़ें के गीता का भगवान, उनर जनम रहित, ज्यान सागर, परम पिता परमात्मा या स्री कृष्णी, भगव पान में ही गीता रची और पतीतों को पावन बनाया, याद भी उनको करते हैं, अब कृष्ण की आत्मा ही भी पावन बन रही है, इस बात को उठाते नहीं हैं, पांच विकारों के डायलोग बहुत करते हैं, विहंग मारत की सर्विस करनी चाहिए, अपने को अकलमन बहुत समझते हैं, परंतु ख्याल करना चाहिए कि अकलमन कैसे हो सकते हैं, अभी तो कच्चे हैं, हर एक मर्चेंट, हर एक दर्म वालों को तुम्हे अलग अलग निमंतरन देना है, राम कृष्ण वालों का बड़ा मठ है, हरिजन की भी एसोशेशन है, उनके जो मुख्ये हैं सब को निमंतरन दे कर बुलाना चाहिए, ऐसे काम करने वाले कोई हो जो इसमें लगे रही, आपस में राय करनी चाहिए, बाप श्रीमत देते हैं, मुख्ये प्रोब की बात उठानी है, तुम माताओं को अच्छे तरह ललकार करनी चाहिए, कमजोर नहीं बनना चाहिए, लेकि अभिमान बहुत है, रामराजय में ना जाने के लिए तो लायक बनना पड़े न, यह है इश्वर्य राजय, इसमें आसुरे सोभाव वाले रहना सके, उनको बीके कहलाने का भी हक नहीं है, बाप कितना मीठा प्यारा है, तो बाप समान बनना चाहिए, कोई-कोई बच्चे कितने कड़वे बन पड़ते हैं, बाप कहते हैं यह तो जंगली काते हैं, तो एक-एक बात पर अच्छी तरह पूछ कर फिर लिखाना चाहिए, पतित पावन परमातमा या गंगा, सरव का सद्गती दाता, परम पिता परमातमा या पानी की गंगा, ऐसे चित्र बनाने चाह प्रोजेक्टर में भी पहलियां आ सकती हैं, अब जज करो गीता का भगवान कोन, बाप तो डारेक्शन देते हैं, पहली मूल बात सिध करो, अलफ को जानना तो सब कुछ जान जाएंगे, बीज को जानने से जाड को जान जाएंगे, तुम बच्चों को अब बहुत मेहनत क करनी चाहीं, सिर्फ कहते हैं बीके बहुत अच्छी सर्विस कर रही हैं, मनिश्यों को लाब लेना चाहीं, आता एक भी नहीं है, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों ब्रती मात पिता, बाप दादा का याद, प्यार और गुद मोरनी, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद, प्यार गुद मोरनी और नमस्ते जी, धाना के लिए मुख्य सार, पहला पोइंट, आपस में राय कर विहंग मारक की सेवा करनी है, कभी मत बेद में नहीं आना है, दूसरा पोइंट, टीच विचरबन सभी को अलफ की पहचान देनी है, चड़ती कला और उतरती कला का राज समझाना है, ज्यान की पहलियां पूछ कर सत्यता को सिद्ध करना है, वर्दान, मास्ट्र दाताबन खुशियों का खजाना बाटने वाले सर्व की दुआउं के पात्र भव, विस्तार, वर् नाशी खुशी के आवशकता है, सब खुशी के बिखारी हैं, आप दाता के बच्चे हो, दाता के बच्चों का काम है देना, जो भी संबंध संपर्क में आए उसे खुशी देते जाओ, कोई खाली ना जाए, इतना भरपूर रहो, हर समय देखो कि माश्र दाता बनकर कुछ दे रहा हूं, या सिर्फ अपने में ही खुश में, जितना दूसरों को देंगे, उतना सब की दुआओं के पात्र बनेंगी, और यह दुआई सहज पुरुशार्थी बना देंगी, स्लोगन, संगम की प्राप्तियों को याद रखो, तो दुख वा परिशानी की बाते याद महीं आएंगी, मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य, पहला पॉइंट, ओम रटो माना ओम जबो, जिस समय हम ओम शब्द कहते हैं, तो ओम कहने का मतलब यह नहीं, कि ओम शब्द का उच्चारन करना है, सिर्फ ओम कहने से कोई जीवन में फाइदा नहीं, परन्तु ओम के अर्थ सुरूप में स्थित होना, उस ओम के अर्थ को जानने से मनुष्य को वो शान्ती प्राप्त होती है, अब मनुष्य चाहते तो अवश्य हैं कि हमें शान्ती प्राप्त हो, उस शान्ती स्थापन के लिए बहुत सम्मेलन करते हैं, परन्तु रिजल्ट ऐसे ही बनता जा रहा है क्योंकि मुख्य कारण है कि मनुश्य आत्मानी जब तक पांच विकारों को नश्ट नहीं किया है तब तक दुनिया पर शांती कदाचित हो नहीं सकती तो पहले हर एक मनुश्य को अपने पांच विकारों को वश करना है और अपनी आत्मा की डोर परमात्मा क साथ जोडनी है तब ही शांती स्थापन होगी तो मनुश्य अपने आप से पूछे मैंने अपने पांच विकारों को नश्ट किया है उन्हों को जीतने का प्रेतन किया है अगर कोई पूछे तो हम अपने पांच विकारों को वश कैसे करीं तो उन्हों का यह तरीखा बताया ज कि पहले उनों को ज्यान और योग का वास धूप लगाओ और साथ में परमपिता परमात्मा के महवाक्य हैं, मेरे साथ बुद्धी योग लगाए, मेरे बल को लेकर मुझ सरव शक्तिवान प्रभु को याद करनी से विकार हटते रहेंगे। अब इतनी चाहिए साथना जो खुद परमात्मा आकर हमें सिखाते हैं। जब तक मनुष्य अपने पांच विकारों को भसम कर, कर्म अकर्म नहीं बनाए तब तक वो सुख मिल नहीं सकता। क्योंकि कर्म अकर्म विकर्म की गती बहुत गहन है, जिसको सिवाए परमात्मा के और कोई मनुष्य आत्मा उसकी गती को जान नहीं सकता। अब जब तक परमात्मा ने वो गती नहीं सुनाई है, तब तक मनुष्यों को जीवन मुक्ती प्राप्त नहीं हो सकती। इसलिए मनुष्य कहते हैं तेरी गत्मत तुम ही जानो, इनकी सद्गती करने की मत वो परमात्मा के पास है, कैसे कर्मों को अकर्म बनाना है, यह शिक्षा देना परमात्मा का काम है, बाकि मनुष्यों को तो यह ग्यान नहीं, जिस कारण वो उल्टा कारिय करते रहते हैं। अब मनुष्यों का पहला फर्ज है, अपने कर्मों को सुधाना, तभी मनुष्य जीवन का पूरा लाब उठा सकेंगी। अच्छा, ओ शान्ती।